हे दोस्तों नमस्कार एक बार आप सबका फिर से स्वागत है हमारे यूट्योब चैनल डियर गुरुजी पर्त दोस्तों भौतिक बिग्यान मैंने आपको बताया था कि टोटल नौ चैप्टर्स हैं और उनमें यह दूसरा चैप्टर है बल और गतिस का पहला जो चैप्टर थ समली जो होने वाला तो वहाँ पर भी काम आएगा ऑग। चैप्ट करते हैं वीडियो को तो यहां पर पहले कोशिण क्या है आपका क्या कारणा है कि व्यक्ति चटान पर प्रहार करते हुए चोटिल हो जाता है तो दोस्तों यहाँ पर बेसिकली यहाँ पर जो प्रतिकिरिया है आपने सुना होगा जो Newton का गती का तिसरा नियम है उसके according क्या है कि Action reaction का जो rule है जब कोई व्यक्ति चटान पर प्रहार करेगा तो क्या होगा चटान भी उसी परिवार में एक प्रतिकिरिया बल लगाएगा और जिसके कारण जो व्यक्ति है वो चटान पर प्रहार करते हुए चोटिल हो जाता है तो option जो इसका C है वो बिल्कुल correct हो जाएगा चलिए बढ़ते हैं एंगले question पर तो अगला question कर रहा है आपका यहाँ पर एक समान गती के साथ एक वस्तू एक समान गती के साथ एक वस्तू क्या नहीं हो सकता त्वरित हो सकता है त्वरित नहीं हो सकता है जिसे हम लोग एक समान गती यानि की uniform accelerated motion भी कहते हैं तो option जिसका B है वो correct हो जाएगा चलिए बढ़ते हैं next question पर तो next question आपका गहरा है यहाँ पर निम्नांकित में कौन आभासी बल है आभासी बल का अगर देखा जा तो यहाँ पर जो अपकेंद्रियबल होता है जी हाँ option जो C है वो correct हो जाएगा किसी व्रित्ताकारपस पर गतिसील वस्तु का जो वस्तु होती है उस पर केंद्र की केंद्र से बाहर गिरोड़ लगने वाला जो बल होता है वो अपकेंद्रियबल है इसकेंद्र को熟नख पर आपकेंद्रीय वाला जो बाहर behavior ज readiness जो इससख पर किस संब्स पर किसमसील करणेश जल्चन की पहला जो पर जाळत्वकाने ऑसायगा रएक जो दि है यह चरह और देम लोग ज्या यहाँ जडत्टकानीन यहीं प्वएंस किसे जो यक्राइब है कोशेन फाइब पर आपकेजले कर से इक जाहिएब लिएफ में इस और जुकना चाहिए एक cycle चालक होता है उसके वृत्तिय गति में अगर देखा जा तो केंद्र की ओर जुखना चाहिए जी हां दोस्तो तो option जो इसका C है वो correct हो जाएगा जब कोई cycle चालक वृत्तिय पत्पर गति करता है तो उसे अपने इस्तिति को संत्लित रखने के लिए अभी केंद्र यानि क कोशन आपका कह रहा है कि वृत्तिय पत्पर गतिसील एक वस्तु उधारण है अगर वृत्तिय पत्पर कोई गतिसील वस्तु है तो अगर हम इसको कह सकते हैं कि वो एक समान गति और चरवेक कर रहा है तो option जो इसका C है correct है अगर जब कोई वस्तु किसी वृत्ताकार मार्क पर गति करती है तो उसकी गति को वृत्य गति कहते हैं और वृत्य गति में गतिसील वस्तु की जो दिशा होती है वो सदेव बदलती रहती है और वो वस्तु जो तो किसी निश्चित वा इस्थिर बिंदु से एक निश्चित दूरी पर रहती है और यदि वस्तु एक समान च तो यहां पर option जो इसका D है यह correct हो जाएगा और यह जो सिधान्त है Newton के गती के तिरसे नियम के अंदर गता है और इस नियम के recording में आपको अभी पहले question बताया था कि जो किरिया होती है उसके बराबर पंतुर प्रतिकिरिया भी लगती है अर्थात एक वस्तों में जितना समव समविक परिवर्तन होता है दूसरी वस्तों में भी उतना ही समविक परिवर्तन उसकी बेपरिदी सामें होगा तो यहां पर देखा जाए तो option जो डी है वो बिल्कुल correct हो जाएगा चले बढ़ते question no.8 पर तो कह रहा है यहां पर एक नाव जल में नहीं डोबेगी जब उसक के द्वारा विस्थापित जो जल है वो किसके बढ़त होगी वो होगी नाव के भार के राबर जी हां option जो इसका B है वो बिल्कुल correct हो जाएगा उत्प्लाउन का नियम आपने सुनों होगा तो जब एक नाव या कोई भी वस्त हो है या कोई भी चीज है वो तरल में यानि क ग्रूप से डूगो ही आती है तो उस पर लगने वाला उत्पुलान बल उस वस्त द्वार विस्थापित से तरल के भार के बराबर होता है और यदि कोई वस्त द्वार विस्थापित किये गए तरल का भार जो है वो वो जो है वस्तु के भार के बराबर होगा चले बढ़त जिसका A है वो बिल्कुल correct हो जाएगा सबसे कमजोरबल होता है परन्तु अनंत पराथ यानि कि इसकी जो range होती है बहुत जादा होती है अगर बात के second number पर आपका क्या आता है तो दुरूबल नावकिये बल होता है वीक nuclear force होता है दो तरह के नावकिये force होता है दुरूबल ए अनिक प्रबल जो दुरूबल होता हो second स्थान पर आता है यह basically हम चैसकते हैं चार मौलिक बल होते हैं जो कि आपने नेचर के नेचर में पाये जाते हैं उनमेंसे आपका सबसे जो कमजोरबल होता है जो सकतिसालीकावल होता है और इसका परास भी जो हता है बहुत ज़यादा होता है, और आपका सबसे सक्तिसाली बल होता है बहुत है, वो सरवाधिक सक्तिसाली होता है लेकिन उसकी परास होती है वो कम होती है . charts पर तो एकला कोशन आपक यहां पर कह रहा है वृत्ताकार पत पर गतिसील वस्तु यदि एक चरड़ पूर्ड करने में एक सिकंड लेती है तो इसका ओसत वेग क्या है तो जो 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 जीरो होगा कितना होगा जीरो होगा तो जो सक डी वो करेक्ट हो जाएगा चले बढ़ते ह अगले कोशन पर तो अगले कोशन आपका कह रहा है यहाँ पर प्रच्छेप का पत कहलाता है तो जो प्रच्छेप कैसा होता है जिसे आप लोग कोई बॉल उठा करके फेक हो तो वो क्या होता है कि यह बिसिकली बॉल जैसे अपनी आ से फेका तो यह ऐसे जाता है तो यह प्र प्रच्छे प्वक्र देखें वक्र के रूप में बना है न तो यहां पर option जो C है यह प्रच्छे प्वक्र बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा जी यहां दोस्तों चलिए बढ़ते हैं अगले question पर तो question number आपका 12 कह रहा है आपका यहां पर कि rail की गती किस प्रकार की गती का उधारड है दोस्तों rail की जो गती है वो आपका रूपांतरित गती का उधारड है तो option जो इसका D है यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा रेल की गति जो होती है, वो रुपांतरित गति का एक उज़र होती है, तो option d यहाँ पर correct हो जाएगा, क्योंकि रुपांतरित गति में वस्तू के सभी भाग जो होते हैं वो समान दिसा तशा समान समय में एक समान वेक से समान दूरी करते हैं तो 25 गति आपके दो प्रकार के हैं एक आपका सरल लेखिए गति और एक आपका वक्रीए गति समझे चलिए बढ़ते हैं दोस्तों कोईशन नमबर 13 पर तो कहरा आपसे यहाँ पर यदे एक वस्ट एक समान-गति से वृत्ताकार पत पर गतिशील है तो अगर कोई सेउस्ट वह रिद्धा कार बत पर गटी सील है तो इसका जो वेक है वह परिवर्टित होता रहेगा और एक समान व्र्थिघ यानि कि युनिफोरम फारुपलर जो मोशन होता है उससे घति वह सबस्क्रिश न मिलेके Belie के लगतार परिवर्थित होती रहती है इसलिए वस्तु के बेग में परिवर्थन रहता है तसबत्र को जो है में सा जीरो ही रहता है चले पढ़ते है कुशन मर्र्च आप लसे क्या कहा है यहां पर टोप से गोला अगा जाता है तो गोले की गती है तो तोप से जब एक गोला दागा जाता है तो जो गोले की गती होती है वो बिसिकली प्रचेप गती का इलाती है जी हाँ तो प्रचेप गती का एक उधरार होता है ये तो option जो इसका B है बिल्कुल correct हो जाएगा चले बढ़ते है अगले question पर तो अगला question आपका यहाँ पर कहुआ रहा है क्या कि करिया और प्रतिक्रिया करिया और प्रतिक्रिया सदेयों क्या होता है basically देखा जाए तो समान परिमारवाले होते हैं तो इसका बी है यह करेक्ट हो जाएगा न्यूटन के गतिका तीसरा नियम फिर से वह यागए एक्सन रियक्सन याद रखेगा और क्रियो प्रतिक्रियाबल सदियो समान परिमार वाले होते हैं यह चीज़ भी आपको याद रखना है नेक्स्ता क्वेशन नूमर 17 का क्या है कि वाश्ट मशियन का कारे द्धान की रही है साथी र에 बनके कंड़े बल है है तो आपकेंडर के सिधान पर क्रेक्ट हो जाएगा next question पर आते हैं तो अगला question आपके हहां पर कह रहा है लोलक घडियां यानि की pendulum clock गर्मियों में सुस्त हो जाती है क्योंकि लोलक की लंबाई है वह बढ़ जाती है जी हां गर्मियों में लोलक की लंबाई बढ़ने का रहा है उनका जो अवर्थ काल है वह भी बढ़ जाता है इसके वज़ाद से जो लोलक की घड़े होती है वह सुस्त यानि की स्लो हो जाती है तो आपको पता है कि में लाश में आपको कुछ ऐसे उक्रड़ बताता हूं जो क आपके पेपर में उनकी होने काम तो हर पार में आपको उताता हूं तो यहां पर एक है electric motor विष्टक जो है बिद्व दुर्जा को यांतरी को जामी बदलने के वाले एक उपकरण है बहुत एक्वार इकोशन पूछा जा जुका है इसके लाब़ाव इलेक्ट्रॉन सब्सक्राइब मातर में लोग सब्सक्राइब आपका चित्रों को परदों पर प्रच्छेपड करने के लिए प्रयोग किया जा जाता है, आपका फ़ायर एक्सटिंगर यह होता है आग हुजाने वाला जो आपने देखा हो ना कि आपने में कई मौल्स में कर्णा शिर्त कषा सिलेंडर है वे ही होता है इसको अगनky-smart के अंतर हम लोग बोलते हैं और अगला आपको यह कोमेंट कर एंगर किसका जबस्स बाइक मिलेगा मेंग्ट करने दीजेगा चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा और हाँ वीडियो को अपने दोस्तों के साथ सेयर कर दीजेगा जिससे ज्यादा व्यूज आ सके दोस्तों अब बबाए टेक केर जैहिंद जैभारत मिलते हैं सबसे नेक्ट पार्ट में